एलपीजी गैस के दाम में बड़ी गिरावट आई है, एलपीजी बैचने वाली कमपनियों ने रेट सस्ते कर दिये हैं, ये कमी कमर्शल एलपीजी गैस के दाम में हुई है, हलाकि रसोई गैस सिलेंडर के दाम में कोई बदलाव नहीं किया गया, पहली जून यानि कि आज से एक बार फिर कमर्शल सिलेंडर 83.5 रुपे सस्ता कर दिया गया है, अलाकि अप्रेल और मही महीने की पहली तारीक को भी 19 किलो वाले कमर्शल एलपीजी गैस सिलेंडर के दाम में कटौती की गए थी, एक मही दो हजार तेईस को कमर्शल सिलेंडर करीब 172 रुपे सस्ता हु इस बार भी 14 किलो वाले रसोई गैस सिलेंडर की कीमतों में किसी पतर का बद्दाव नहीं हुआ, इधर घरेलू गैस से 1106 रुपे 50 पैसे प्रतिय सिलेंडर में ही मिलेगा, आज इसे कमर्शल सिलेंडर की नहीं गड़ी लागु ही और इस कबर पर अधिक बाचीत के लिए मेरे साथ फोलाइन पर चुट चुके हैं हमारे सायोगी बीके शर्मा, बीके अल्पी जी गैस के दाम में बड़ी गिरावट कर दी गई है, अब जो सरकार की तरफ से है वो एक तरह से एक बड़ी राहत दी गई है, कितना जो आमदन तक पुरे देश में अल्पी जी के दाम नहीं बड़े थे और इस ते रोगे थे, तो हमारे देश में जो भी पी एस यूज है या तो सरकार या सरकार से संबंदित जो कंपनियां हैं, उनके जिनका नियंतरन सरकार के पास है, वहाँ पर बिना जो राजनेतिक पहलू है, उस को उसके बिना वहाँ पर कोई डिसीजन होते नहीं है, तो ये भी इसको देखा जा रहा है कि अब लगातार जैसे मई में भी लगबग 173 रुपे कम हुए थे और अब ये 83 रुपे के करीब ये कम हुए, तो कुल मिला के दो मैने में 250 रुपे, जो कमर्शन गैस सिलिंडर है उसके कम नहीं है, तो जो कमर्शन गैस सिलिंडर है, उसके भी उभगता, जो घरेलो उभगता है, उनसे कम नहीं है, ये तमाल जितने भी होटिल, रेस्टोरेंट, डावे, चाई की धड़ी या इस तरह के जितने खाने पीने का सामान है, जो बनाने वाले लोग हैं, वो इस लगता नहीं कि अब एल पीजी की कीमतों में ब्रद्दी होगी, अब आने वाले जिनों में देखेंगे कि ये लगातार और भी कीमतें कम होंगी, ताकि जो महंगाई को लेकर विवक्ष सरकार को घेरता है, मोजी सरकार को, तो उसका जवाब दिया जा सके, या फिर उस को समाप्त किया जा सके, ये प्रयास है, मोजी सरकार का, तो आने वाले दिनों में ये राहत और बढ़ सकती है, सुने दी, जी, जैसा कि हम जानते हैं अब इतक घरेलो गैस के दामों में कोई भी बदलाव नहीं किया गया, तो क्या कोई संभावना है कि इसके दामों में भी संतुलेट करने की कोशिश की जा रही है, सरकार की ओर से, और पैट्रोलियम कंपनियों की ओर से, और इसके बाद में जो भुगताओं के लिए जो घरवलू सिलेंडर होता है 14 किलों का, तो उसके उपर विचार किया जाएगा, लेकिन पहले इसकी बहुत जादा कीमते करने के लिए